Hello my beautiful souls, welcome back to my channel tarot with shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस, एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा। जितना आपसे रेजोनेट हो उसको रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस, एक टाइमलेस रीडिंग है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब भी आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन है ये रीडिंग आपसे मैच जरूर करेगी। गाइज, हम रीडिंग करने वाले हैं, Kya Wo Aapko comitmentdenge, क्या आपके पार्टनर्स आपको आने वाले टाइम में कमिटमेंट देंगे? ठीक है, देखते हैं कब तक कमिटमेंट देंगे। बहुत लोगों ने रिक्वेस्टेड टॉपिक है, बहुत लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि बताइए कि हमारा सेपरेशन कब खत्म होगा, कब तक कमिटमेंट देंगे। सो जनरल रीडिंग है गाइस, ठीक है, मैं पहले ही बता दूं, आ, मैं देख के बताने की कोशिश करूंगी। सो, चलिए देखते हैं। चलिए गाइस, आपकी रीडिंग को करते हैं हम स्टार्ट। ठीक है, प्लीज एंजल्स गाइड करें, क्या मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स मेरे व्यूअर्स को कमिटमेंट देंगे आने वाले टाइम में? Ten of pentacles, five of wands. बताइए एंजल्स प्लीज, क्या मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स मेरे व्यूअर्स को आने वाले टाइम में कमिटमेंट देंगे? चलिए ये आ, दो आना चाह रहे हैं। Six of swords, five of swords, double five की एनर्जी, डबल फाइव प्रेजेंट है यहाँ पे। Eight of wands, okay, sun, ये भी निकल कर आया है। Wheel of fortune, okay, major arcana, क्या बात है, मेजर दिख रहा है कुछ। और बताइए angels, two more cards. Six of cups, wow, nine of swords, and यहाँ से है nine of pentacles, ace of cups, ten of cups, okay ठीक है। चलिए देखते हैं क्या रीडिंग निकल कर आई है। ओके सो गाइज, यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है मेरे को?
कि आपके पार्टनर्स आपको Commitment Denge कि नहीं, ठीक है। चलिए मैं दिखा, बताती हूँ। राइट now मैं थोड़ी सिचुएशन बताऊंगी पहले कनेक्शन की। सो, अगर सिचुएशन आपसे रेजोनेट होती है, ठीक है, तो फिर ये रीडिंग आपके लिए है। सो, आप देखिए इसको। ओके सो गाइज, मुझे यहाँ पर क्या लग रहा है कि आप लोगों के कनेक्शन में ना आ, अभी पास्ट में या फिर रिसेंट पास्ट में या फिर जस्ट अभी you know चल भी रहा हो ये काम, कि आप लोगों के बीच में बहुत कॉन्फ्लिक्ट हो रही है। आपकी आपके पार्टनर से ना बिल्कुल बन नहीं रही है, आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है खत्म, ठीक है। ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है कि आप लोगों के कनेक्शन की ना जो अंडरस्टैंडिंग होती थी ना, एक दूसरे को समझना, you know एक दूसरे पर ट्रस्ट करना, सो मुझे यहाँ पर लिटरली दिखाई दे रहा है ट्रस्ट इशू। इनफैक्ट मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप लोग ना अब एक दूसरे पर उतना ट्रस्ट नहीं करते, या तो आपके पार्टनर्स ने आपका ट्रस्ट ब्रोक कर दिया, ब्रेक कर दिया, या आपने आपके पार्टनर्स का ट्रस्ट ब्रेक कर दिया, या उन्होंने आपका कर दिया। सो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ आप दोनों के बीच में मेजर कॉन्फ्लिक्ट चल रही है इस टाइम। आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग पूरी तरीके से ऐसी हो गई है कि ना आप समझ रहे हैं अपने पार्टनर्स को, ना आपके पार्टनर समझ रहे हैं आपको। ऐसा मुझे आप लोगों की सिचुएशन में प्रेजेंट में दिखाई दे रहा है। इसके अलावा मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है गाइस कि आप लोगों का कनेक्शन जो है वो कहीं ना कहीं पास्ट, पास्ट लाइफ से ही कनेक्शन है। You know मुझे ऐसा लगता है सोलमेट्स हो सकते हो आप लोग डेफिनेटली। सो यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स निकल कर आया। सो आप भी अपनी पास्ट मेमोरीज को काफी ज्यादा मिस करते हुए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हो, और आपके पार्टनर्स भी जो भी क्वालिटी टाइम आपने स्पेंड किया था अपने अपने पार्टनर्स के साथ, जो भी अच्छा टाइम आपका आपके पार्टनर्स के साथ रहा है, सो कहीं ना कहीं आप दोनों प्यार भरी मेमोरीज को मिस करते हुए यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हो। सो ऐसा लगता है कि ऐसा रिश्ता हुआ करता था आपका सिक्स ऑफ कप्स वाला, और हो गया अब क्या फाइव ऑफ सोर्ड्स वाली हरकतें आपके कनेक्शन में चल रही हैं। बिल्कुल आप लोग खुश नहीं हो इस कनेक्शन से इस टाइम, काफी ट्रस्ट इशू मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि काफी सारे लोगों का इन्वॉल्वमेंट भी आपके कनेक्शन में हो चुका है। या तो ये फ्रेंड्स हैं जो आपके पार्टनर्स को भड़काते हैं, या आपको मैनिपुलेट करते हैं, या फिर ये कुछ लोग हैं जो कुछ ना कुछ यहाँ पर ऐसी चीजें हैं जो आपके कनेक्शन में हर्डल्स को क्रिएट कर रही हैं। आप लोग अपने कनेक्शन में खुश नहीं दिखाई दे रहे हो। बहुत सारे लोग यहाँ पर इन्वॉल्व हैं इस कनेक्शन को बिगाड़ने में, ठीक है। ये सिचुएशंस हैं। अगर सिचुएशंस आपसे रेजोनेट करती हैं गाइस तो फिर रीडिंग आप देखिएगा, आपसे बिल्कुल रेजोनेट करेगी रीडिंग। और मुझे भी बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में लिख के कि हाँ ये हमारी रीडिंग है। उसके बाद यहाँ पर फैमिली भी इन्वॉल्व है गाइज आप लोगों के कनेक्शन को बिगाड़ने के लिए दोनों तरफ से फैमिली भी इन्वॉल्वमेंट, या तो आपकी फैमिली इन्वॉल्व है इस काम में कि वो नहीं मानती आपके पार्टनर्स के लिए, आप बहुत मना रहे हो, या आपके पार्टनर्स की फैमिली इतनी है कि वो नहीं मान रही आपके लिए। हो सकता है यहाँ पर देखिए फैमिली है, ठीक है, यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि आपके पार्टनर्स ही मैरिड हैं या उनकी मैरिज फिक्स हो गई है या उनकी मैरिज होने वाली है, इंगेजमेंट हो चुकी है, कुछ ना कुछ, या फिर ऑलरेडी मैरिड है तो शादी में जो कुछ भी है। उसके बाद यहाँ पर क्या है, पेंटिकल्स भी है। सो ऐसा भी हो सकता है कि फैमिली स्टेटस में आप दोनों के डिफरेंस हो, या तो आप रिच नहीं हो या आपके पार्टनर्स की फैमिली रिच नहीं है, या फिर दोनों में से कुछ ना कुछ एक रिच है एक नहीं है। ठीक है, ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स की फैमिली सो आप पसंद नहीं हो, सो यहाँ पर फैमिली का भी इन्वॉल्वमेंट है। सो ऐसा लग रहा है कि ट्रस्ट इशू होने का कारण एक फैमिली भी हो सकती है। हो सकता है इनकी फैमिली इनको इतना मैनिपुलेट करती है, आपके खिलाफ ब्रेन वॉश करती है कि आपके पार्टनर्स को समझ में नहीं आता कि कौन सही कौन गलत। ठीक है, सो मैंने बोला काफी सारे लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, तो ये भी आपके कनेक्शन में बाधा बनी हुई है इस टाइम। उसके बाद गाइज आप लोगों का ना यहाँ पर एट ऑफ वेंट्स है, सो कहीं ना कहीं आप दोनों बातें करना चाहते हो, एक दूसरे से बात करके क्लियरिटी लाना चाहते हो इस कनेक्शन में, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि इसमें भी ब्लॉकेज है, क्योंकि नीचे नाइन ऑफ सोर्ड्स है, तो कहीं ना कहीं आप लोग बात नहीं कर पा रहे हो और दोनों ही रातों को तड़प रहे हो। ऐसी आप लोगों के बीच में सिचुएशन और कठिन परिस्थिति उत्पन्न हो गई है कि चाहकर भी आप लोग बात नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि वे वेंट का कार्ड है एट ऑफ वेंट्स, तो कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन दोनों ही चाहते हैं, क्लियरिटी दोनों ही चाहते हैं, बात दोनों ही करना चाहते हैं, बट नाइन ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर दिखा रहा है कि रातों में आप लोग जाग रहे खुश नहीं हो क्योंकि आप बात नहीं कर पा रहे हो। कुछ ना कुछ सिचुएशन यहाँ पर है और सिचुएशन मैंने आपको बता दी कि क्या है। ठीक है, सो फैमिली है यहाँ पर, आप लोगों की खुद की ही मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की हुई है, ट्रस्ट इशू है यहाँ पर, लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, सो आप लोग बात नहीं कर पा रहे हो। अब गाइज मुझे यहाँ पर ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के पार्टनर्स की ये विश है कि वो ट्रैवल करके आपकी तरफ आ जाए और आपका रिकन्सिलेशन हो जाए। ठीक है, वो जिस भी सिचुएशन में फंसे हुए हैं वहां से मूव ऑन करें और आपकी तरफ आ जाए। अगर उन्हें फैमिली मैनिपुलेट कर रही तो फैमिली को छोड़ छाड़ के आपकी तरफ आ जाए, मतलब छोड़ छाड़ के इन द सेंस कि आप ये चाहते हो कि आपके पार्टनर्स ना आपको ना छोड़ें, कुल मिला के आ, वो आपकी तरफ आ जाएं, ये आपकी विश है, क्योंकि सिक्स ऑफ सोर्ड्स के नीचे ही निकल कर आया स्टार का कार्ड। ठीक है, और ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस कि यहाँ पे सन और व्हील ऑफ फॉर्च्यून निकल कर आया। इससे पहले मैं ये बताती हूँ, नाइन ऑफ पेंटिकल्स है कि गाइज आप लोग में से काफी सारे लोग हैं जो इंडिपेंडेंट एनर्जीज में आना चाहते हैं। ठीक है, आप चाहते हो आपके पार्टनर इंडिपेंडेंट होकर डिसीजन लें, वो इस कनेक्शन के लिए इंडिपेंडेंट होकर डिसीजन लें। ठीक है, और आप ऐसा आप चाहते हो, और आप लोग में से बहुत सारे लोग ऐसा भी चाहते हैं कि वो you know अपनी लाइफ में बहुत ग्रो करना चाहते हैं, अबंडेंस को अट्रैक्ट करना चाहते हैं, अपनी करियर पर ध्यान देना चाहते हैं, लेकिन सिचुएशन इतनी खराब है ना गाइस कि आप लोगों की हालत कुछ ऐसी हो गई है कि आप अपने करियर पर भी फोकस नहीं कर पा रहे हो। सो ये दोनों चीजें यहाँ पर इस नाइन ऑफ पेंटिकल से मुझे दिखाई दे रही। प्लस गाइस यहाँ एस ऑफ कप्स है, सो आप ये भी चाहते हो कि आपके पार्टनर you know आपको ये प्यार भरा कप ऑफर करें। ठीक है, उसके बाद गाइस आपके पार्टनर्स आपको Commitment Denge. सो गाइस यहाँ पर ना आ, निकल कर आया है व्हील ऑफ फॉर्च्यून सन। सो कहीं ना कहीं इसमें डिवाइन टाइमिंग का भी रोल प्ले हो रहा है। इस कनेक्शन में हो सकता है कि अभी आ, सही समय नहीं है, इस वजह से आप लोग सेपरेशन में हो, क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्च्यून का आना यानी कि दिखा रहा है कि जब गुड लक आपके फेवर में होगा तो आपकी जिंदगी में सन आएगा, ठीक है। और आपके पार्टनर्स you know आपको Commitment Denge, क्योंकि यहाँ एट ऑफ वेंट्स का भी कार्ड है जो कि दिखा रहा है कि आपसे सही समय पर कम्युनिकेट हो, कम्युनिकेशन होगा आपके पार्टनर का और सही ढंग से होगा। क्या होता है ना गाइस, जब सही समय नहीं होता ना तो सही की गई बात भी गलत हो जाती है। You know मैं क्या कहना चाहती हूँ समझिए। मैंने कहा कि अगर सही समय नहीं है तो आप सही बात भी बोलेंगे तो उसका गलत मतलब निकाल लिया जाएगा, ऐसा होता है, ये रियलिटी है। सो, इस टाइम अगर आप बात ना ही करें तो बेटर है, क्योंकि मुझे अभी डिवाइन टाइमिंग आप लोगों की नहीं दिखाई देती। बट जब भी आपकी डिवाइन टाइमिंग होगी, ये जो व्हील ऑफ फॉर्च्यून है, जब भी ये आपके फेवर में होगा, आपकी लाइफ में सन आएगा, आपके पार्टनर सामने से कम्युनिकेट करेंगे और आपको क्लियरिटी देंगे, ठीक है। नीचे से एस ऑफ कप्स भी था, सो वो प्यार भरा कप आप ही के लिए है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और यहाँ से स्टार भी है, सो गाइज आपकी विशेस पूरी होंगी यहाँ पर, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है सोलमेट्स का कनेक्शन दिखाई दे रहा है, कुछ ना कुछ तो हो सकता है कि इस टाइम थोड़ा सा आप लोग सेपरेशन में हो, सो इसको एडजस्ट कर लीजिए अभी अभी के लिए थोड़ा टाइम के साथ, ठीक है। चलिए यहाँ से देखते हैं कि कब तक Commitment दे देंगे, ठीक है। यहाँ से भी कुछ कार्ड्स निकालते हैं। प्लीज एंजल्स बताइए मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स मेरे व्यूअर्स को Commitment Denge? काफी सारे कार्ड्स हैं। ओके, सफरिंग इन साइलेंस है, सो अभी आपके पार्टनर साइलेंटली सफर कर रहे हैं, अपनी लाइफ में खुश नहीं दिखाई दे रहे हैं मुझे, साइलेंटली uh, सफर करते हुए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, किसी को बता नहीं रहे हैं। अगर आपसे बात नहीं हो रही है सो आप ऐसा ना सोचें कि आपके पार्टनर बड़े खुश हैं, आपके पार्टनर सफर कर रहे हैं लिटरली, ठीक है। उसके बाद positive movement forward. So guys वो अपने लाइफ में ना जिस भी दिशा में बढ़ रहे हैं वो सही दिशा है। अगर वो आपसे अभी बात नहीं कर रहे हैं सो गाइज आप ना परेशान मत होइए, लेकिन जिस भी दिशा में वो आगे बढ़ रहे हैं वो सही दिशा है। उन्हें ऐसी एंजल्स की गाइडेंस मिल रही है इसीलिए वो ऐसा कर रहे हैं। सो, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये कनेक्शन जिस भी दिशा में जा रहा है बिल्कुल सही जा रहा है right now. Balance. So guys ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के पार्टनर्स और आप दोनों को ही बैलेंस बनाने की जरूरत है, क्योंकि अगर आप बैलेंस नहीं बना रहे हो, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर्स तो पूरी कोशिश कर रहे हैं बैलेंस बनाने की, लेकिन अगर आप बैलेंस नहीं बना पा रहे हो तो आपसे कहा जा रहा है कि आप कोशिश कीजिए बैलेंस बनाने की यहाँ पर, ठीक है।
डिसेप्शन एंड एनवी, सो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर्स का अभी ट्रू फेस या क्या उनकी हिडन फीलिंग्स है ये आपके सामने नहीं है, बट आने वाले टाइम में आपको क्लियरिटी मिलेगी, आपको पता चलेगा कि उनके उनके मन में एक्चुअली है क्या। हो सकता है आप लोगों में से बहुत सारे लोग के पार्टनर्स you know आपसे अपनी बातों को हाइड कर रहे हैं, बता नहीं रहे, और आप उन्हें गलत जज कर रहे हो, आप कोस रहे हो, आपको लग रहा है कि चीटर है, धोखेबाज है, बट रियलिटी हो सकता है कुछ और हो, ठीक है। सो अभी उनके ट्रू फेसेस आपके सामने नहीं है, ट्रू फीलिंग्स नहीं निकल कर आई हैं। सो अभी आपसे कहा जा रहा है कि थोड़ा सा ना बैलेंस में रहिए, किसी को भी कर्स कर्स ना करिए, अभी रियलिटी का पता नहीं है आपको, ठीक है। सरेंडर कर दीजिए, जब आपको रियलिटी समझ में ना आए ना तो सरेंडर करिए, पर किसी को कर्ज करके अपना you know create मत कीजिए कुछ भी अपने लिए। उसके बाद मटेरियल हार्वेस्ट का कार्ड है। सो आप लोग से ये भी कहा जा रहा है कि आ, आप लोग इस टाइम कोई और कार्ड है क्या? हाँ, तो ये भी कहा जा रहा है कि आप अपनी मटेरियलिस्टिक चीज़ों पे ध्यान दीजिए, और यही आपके पार्टनर भी कर रहे हैं राइट now. वो अपनी मटेरियलिस्टिक चीज़ों को जुटाने में लगे हुए हैं, इनफ कपड़ा, रोटी, मकान जो भी है। Okay, choose wisely. So guys ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स की लाइफ में काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस हैं और उन्हें ऐसी कंफ्यूजन है, उन्हें समझ में नहीं आ रहा कि क्या चूज करना है। सो, मैंने आपसे कहा था कि हो सकता है कि आप लोगों के पार्टनर्स ना ऑलरेडी कहीं शादी आदि फिक्स हो गई हो या एंगेजमेंट हो गई या कुछ भी है। सो ऑप्शंस हैं गाइज आपके पार्टनर्स की लाइफ में, और वहाँ पे उनको काफ़ी ज़्यादा सोच समझ के चूज करने की ज़रूरत है, ऐसा भी दिखाई दे रहा है। प्लीज एंजल्स और गाइड कीजिए। ओके, लाइट। सो गाइज आप दोनों ही लाइट की तरफ देख रहे हो, आप दोनों ही लाइट चाहते हो अपनी लाइफ में, और ये लाइट आएगी भी। ओके, यहाँ से ट्रम्प का कार्ड है गाइस, तो आपके पार्टनर चैरियट का कार्ड है। सो ये निकल कर आए, निकल कर आए, यानी कि आपके पार्टनर्स आपके पास रिटर्न आएंगे और कमिटमेंट के साथ आएंगे, ठीक है। आप बैलेंस बनाइए, बैलेंस के ऊपर एक नीचे कार्ड है, सो आप बैलेंस बनाइए, आपके पार्टनर आपके पास रिटर्न आएंगे, ठीक है। और आपका स्पिरिचुअल यूनियन भी होगा। गाइज यहाँ पर बहुत क्लियर कट मैसेजेस निकल कर आए हैं, ठीक है। यहाँ से यूनिवर्स भी प्रेजेंट है और यहाँ से सोलर प्लेक्सस चक्रा। सो गाइज आपके पार्टनर्स आपके पास आएंगे क्योंकि ये यूनिवर्स की प्लानिंग है। मैंने आपसे पहले ही बोल दिया था आप सोलमेट से कनेक्शन में हो और इस कनेक्शन का रियूनियन होगा, इस कनेक्शन का स्पिरिचुअल यूनियन होगा, ठीक है। आप क्लियरली ये देख सकते हैं, आपको Commitment Denge आपके पार्टनर्स, जब भी यूनिवर्स की मर्जी होगी ये आपकी तरफ आएंगे। सो गाइज मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर you know मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पर आ, ये यूनियन आपका कब तक हो सकता है। तो मुझे ऐसा लगता है गाइस कि आप लोगों का जो यूनियन है या तो सेवन वीक्स में हो सकता है या फिर आ, सेवन मंथ लग सकते हैं टोटल आपको इस कनेक्शन में कमिटमेंट मिलते मिलते, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मिनिमम टू मान लीजिए आप, मिनिमम टू वीक्स, टू मंथ्स या मैक्सिमम सेवन वीक्स, सेवन मंथ्स, ऐसे करके आप मान सकते हैं। बहुत लोग के लिए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर से आपको कमिटमेंट मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पे कुछ ना कुछ गाइस वेटिंग गेम भी है, वेटिंग गेम का कार्ड भी आया है। सो आप लोगों को थोड़ा वेट करने की यहाँ पर जरूरत है, आपको राइट now surrender करने की जरूरत है, क्योंकि जब यूनियन आए हैं, ट्रम्प आया, स्पिरिचुअल यूनियन आया है, सो गाइस यूनियन तो होगा, ठीक है। खुद ही डिवाइन ऐसे कार्ड्स देते हैं कि ताकि आप लोगों को क्लियरिटी मिले, ठीक है। और कहीं ना कहीं गाइज आपको डिवाइन की प्रेजेंस फील होती होगी जब भी आप मेरी रीडिंग देखते हैं, क्योंकि जब भी मैं कार्ड्स निकालती हूँ ना, तो कहीं ना कहीं एंजल्स की प्रेजेंस यहाँ पर रहती है, ठीक है। तो जो कुछ भी हो रहा है, जो कुछ भी मैं बोल रही हूँ उस समय सब एंजल्स की मर्जी से बोल रही हूँ, एंड मैं उनको thanks बोलती हूँ कि you know मैं किसी की हेल्प कर पा रही हूँ। So thank you so much angels, ठीक है। सो वो यहीं पर प्रेजेंट है राइट now, और ये जो भी रीडिंग निकल कर आई है, सो ये उन आप लोगों में से जिन जिन के लिए ये रीडिंग है उन उन तक ये रीडिंग पहुंचेगी। अभी हो सकता है अभी जाए, एक साल बाद जाए, दो साल बाद जाए, जिन जिन के लिए हेल्पफुल होगी रीडिंग उन तक ऑटोमेटिक पहुंच जाएगी, ठीक है। सो ये एंजल्स ही करते हैं। सो गाइज आप लोग जितने भी लोग परेशान हो ना कमिटमेंट के लिए, सो आप परेशान मत होइए। मैं हमेशा बोलती हूँ कि आप लोगों को जो कुछ सिखाया जा रहा है आप उस पर फोकस कीजिए और इसमें आने की कोशिश कीजिए, ठीक है। आप इसमें आने की कोशिश करेंगे, आप बिजी हो जाएंगे, आप बिजी हो जाएंगे तो आप इन, इतने दुख से बच जाएंगे। जब भी डिवाइन टाइमिंग होगी सब कुछ हो जाएगा। यहाँ से देखते हैं, एक कार्ड आया, होल्ड योर विजन। देखिए गाइस वैसे ही कार्ड्स भी देते हैं एंजल्स। होल्ड योर विजन, अपने विजन पर ध्यान दीजिए, ये भी है। टेक टाइम टू ब्रीद, और थोड़ा सांस लीजिए। आप लोग बहुत लोग घबराते हो, बहुत परेशान आप लोग मुझे दिखाई देते हो कमेंट सेक्शन में भी, मैम मेरा पार्टनर नहीं आ रहा, मैम बहुत तकलीफ में हूँ, मैम मुझे समझ में नहीं आ रहा। सो देखिए your commitment is being tested. ये सब जो चीजें हैं ना गाइस, ये इल्यूजन है, एक माया है। जो कुछ भी आपको दिखाया जा रहा है ना थ्री डी वर्ल्ड में, ये सब एक माया है, एक इल्यूजन है, क्रिएट किया जाता है और इसी इल्यूजन को क्रिएट करके गाइस आप लोगों की परीक्षा ली जाती है और आप लोग सब परेशान हो जाते हैं। थोड़ा सा मैं कहती हूँ ना, थ्री डी से ऊपर जाके सोचिए, ठीक है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको रिलैक्स होना पड़ेगा, उसके लिए आप मेडिटेशन करिए। जब आप थोड़ी अपनी वाइब्रेशंस को रेस करेंगे ना, सबको समझ में आएगा कि ये जो हो रहा है ना थ्री डी वर्ल्ड में सब माया है, ये सब यूनिवर्स की रची हुई माया है जिससे कोई बच नहीं सकता, क्योंकि आप अलाइनमेंट में नहीं हो तो आप समझ नहीं पाते हो कहीं ना कहीं। ऐसा मुझे यहाँ पर समझ में आता है आप लोग को देख के। ओके, प्रॉस्पेरिटी यहाँ से क्या है, शो द वर्ल्ड रियल. वो अगेन वही कार्ड आ रहे हैं, अपने आप को दिखाइए ना दुनिया को कि आप कौन है। आपको टाइम दिया एंजल्स ने, आप शो करिए। जो लोग ये सोचते हैं कि यार आपके बस की तो कुछ भी नहीं, उनको दिखाइए ना कि आप कितनी गट्स हैं और आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आप क्या कर सकते हैं। प्रॉस्पेरिटी को लेकर आइए अपनी लाइफ में। एंजल्स ने लिखी है, आप लोग काम ही नहीं कर रहे अपने ऊपर।
Don't let pride get in your way, और कभी भी प्राइड को ना आने दीजिए बीच में, ठीक है। आपको पता है आप कितने पेन से निकले हैं, ठीक है। सो अगर आपको लगे भी कभी कि मुझे प्राइड करना है तो कह देना एंजल्स प्लीज प्राइड ले लो मेरा, बाकी सब तो मैं करने तैयार हूँ, क्योंकि प्राइड आ जाएगा तो फिर चीजें खराब हो जाएंगी। इमोशंस आर रनिंग हाई, ठीक है। सो इमोशंस पे थोड़ा सा मुझे लगता है बैलेंस बनाने की जरूरत है, इमोशंस कंट्रोल नहीं होते लोगों के। एंड यहाँ से है a win win outcome is forecast and balance spirituality and practicality. So थोड़ा सा प्रैक्टिकल भी बनिए, ठीक है। Your dreams need a practical plan. So थोड़ा सा प्रैक्टिकल भी बनिए, स्पिरिचुअल लाइफ में भी, ये नहीं कि पूरे टाइम आप मेडिटेशन ही कर रहे हैं या स्पिरिचुअल लाइफ पर ही ध्यान दे रहे हैं, प्रैक्टिकल भी जीना स्टार्ट कीजिए, घूमिए, मस्ती करिए, दोस्तों के साथ बाहर जाइए, ठीक है। जैसा भी अच्छा लगता है आपको, अगर आपको कोई क्रिएटिविटी क्रिएटिव साइड है वो करिए, लेकिन अपने आप को खुश रखने की कोशिश कीजिए, ठीक है। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, ये थी आपकी गाइडेंस। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए एंड थैंक यू गाइस।